अस्सलाम वलेकुम बिस्मिल्लाहिर्रह्मान रहीम मौलाना आमिर रसादी साहब नेशनल प्रेसिडेंट आरियूसी के बारे में इस्माइल बातली वाला की रिपोर्ट 22 अगस्त 2012 को फेस्बुक पर मुस्लिम इत्थाद के लिए मस्वरा शुरू किया गया और छे महीने तक मस्वरा जारी रहा उस मस्वरे में सारे लोग मुस्लिम इत्थाद के लिए रजामंद नजर आए लोगों की राय के बाद हमने तई किया कि इत्थाद की कोशिश सुरू करना चाहिए और 20 जनवरी 2013 को कासी मेरा जिला थाने महराष्टा में आल इंडिया मुस्लिम महाच के नाम से इत्थाद की पहली मिटिंग बुलाई गई मगर किसी पॉलिटिकल पार्टी को नहीं बुलाया गया था उस मिटिंग में करीक 40 लोग ने हिस्सा लिया मगर पॉलिस का बंदोबस बहुत था दस मार्च 2013 को भाइंदर जिला थाने महराष्टा में आल इंडिया मुस्लिम महाच के नाम से इत्थाद की दूसरी और बड़ी मिटिंग बुलाई गई उसमें आरिउसी के महराष्टा प्रिसिडंट सेयद नूरुद्दीन आफ्ताब और असरफ आज में सामिल हुए आल इंडिया मुस्लिम महाच के नाम से इत्थाद की कोशिश सुरू किया गया था मगर एक बड़े मेता ने दावा किया कि ये नाम हमारा है इस नाम का इस्तेमाल करना बंद कर दो इसलिए पॉलिटिकल इउनिटी केंपेंड के नाम से इत्थाद मुहिम की सुरूआद की गई 2013 में देलही एलेक्शन के वक्त 17-18 सेप्टेमबर 2013 को देलही में राष्टिय उल्मा कॉंसिल के नेशनल प्रिसिडंट मौलाना आमिर रसादी सहाब से मुलाकात किया गया उन्होंने बहतर से मेजवानी किये और इत्थाद पर चर्जा हुई मगर उनका कहना था कि सभी मुस्लिम लीडर किसी न किसी के दलाल है और हमको उन सभी पर भरोसा नहीं है और उन्होंने कहा कि तुमने जो इत्थाद की बीमारी फैला रखी है वो काम्याब नहीं होगी 2013 दलही में हमने बटला हाउस इंकाउंटर की जानकारी के लिए हमने उस वकील से मुलाकात की जो उस मामले को देख रेक कर रहे थे मगर मुझे धर्ना मोर्चा के अलावा कोई भी कानूनी हिक्मत अमली बेहतर नजर नहीं आई 2013 देलही जंतर मंतर में आरियूसी की तरफ से बटला हाउस इंकाउंटर की रेली में हम सामिल हुए और उस रेली में मुझे बोलने का मौका दिया गया मगर हमको वकीलों के जरिये जो जानकारी मिली थी उसको हमने बयान करना सुरू कर दिया उसमर मौलाना आमिर रसादी सहाब उठे और सारे लोग के सामने हमसे माई च्छीन दिया 2014 लोग सभाई एक्षन में महराष्टा में फोर्स वन बनाया गया और सब की सहमती से इसमाईल बातली वाला को महराष्टा कनविनर बनाया गया मगर हमारी कोई बात मानी नहीं गई और EVP, RUC और WPI के सीट के जगरे में वो फरंट तूट गया 12 सेप्टमबर और 23 सेप्टमबर 2015 को मुंबई में इत्तिहाद की मिटिंग बुलाई गई उसमें राष्टी और रुमा कॉंसिल की तरफ से RUC महराष्टा प्रेशिडंट सेयन नुरुद्दीन आपताब सामिल हुए 11 नुवंबर 2015 को विजेवाला अंधरप वर्देश में सेख अब्दुरह्मान की मेजबानी में इत्तिहाद की मिटिंग बुलाई गई उस मिटिंग में मौलाना आमिर रसादी साब खुद सामिल हुए हमने दिसंबर 2015 में आरविसी महरस्ट प्रेशिडंट सेयन नुरुद्दीन आपताब से संपर्क किया और मौलाना आमिर रसादी साहब से मिलने का वक्त मांगा तो एक ही बार में उन्होंने 12 जनवरी 2016 को लखनौ में मिलने का वक्त दे दिया 12 जनवरी 2016 को लखनौ में मौलाना आमिर रसादी साहब के दर्वाजे पर जाकर उनके हाथ में इतिहाद का लेटर दिया गया उस वक्त मौलाना आमिर रसादी साहब ने हमको साल उढ़ाकर और गुल दस्ता देकर स्वागत किये और बहुत बेतर से मेज़बानी किये इतिहाद की कोशिश जारी ही थी सभी को एक मैई की मीटिंग का दावत नामा जा चुका था और उस दावत नामा को मौलाना आमिर रसादी साहब ने मंजूर किये थे एक मैई 2016 की मीटिंग की सफ़क्ता को बढ़ते देखकर मौलाना आमिर रसादी साहब ने 18 अपरेल 2016 को ही एक फरंट बनाकर अपने आपको यूपी का मुख्य मंतरी जाहिर करवा लिए मौलाना आमिर रसादी साहब की फरंट में सामिल पार्टी के नाम ये है राष्टिय उल्मा कॉंसिल राष्टिय करांतकारी समाजवादी पार्टी इंसाफ राज पार्टी सोराज जन पार्टी राष्टिय अम्बिदकरदल ईवा जन करांती पार्टी भारतिय परजा पार्टी भारतिय परजा तंदर निर्मान पार्टी नवदवर पार्टी देज भक्ति निर्मान पार्टी इन्साफ वादी मग्जवतन जनता पार्टी भारतिय किसांड परिवर्तन पार्टी पिछड़ा जन समाज पार्टी स्वर्नस समाज पार्टी वन्चित समाज पार्टी इन्साफ समाज पार्टी मौलाना आमिर रसादी सहब ने इन पार्टी ओं को कहां से लेकर फरंड बनाया जिनकी हम को जानकारी नहीं है इत्याद मिटिंग कह होने के बावजूद मौलाना आमिर रसादी सहब ने अपना अलग से फरंड बनाने के नागाम कोशिश किये एक मैई दो हजार सोला की पहली मीटिंग और चौबीस जन्वरी की दूसरी मीटिंग लखनौ में हुई मौलाना आमिर रसादी सहाब लखनौ में मौजूद होने के बावजूद मीटिंग में सामिल नहीं हुए मगर आरियूसी के यूपी प्रसिडंट डाक्टर निजाम अद्दीन और मौम्मद नसीम को मीटिंग में भेजे 19 जूलाई 16 की मीटिंग आरियूसी की आफिस में और मौलाना आमिर रसादी सहाब की मेजवानी में होनी तै थी मगर मौलाना आमिर रसादी सहाब ने ये सर्त रखी के अगर सभी नेशनल प्रसिडंट मीटिंग में मौजूद होंगे तभी मैं मीटिंग में आऊंगा वरना नहीं आऊंगा हमको लगा कि जब खुद मेजवान ही मिटिंग में नहीं होगा तो उस मिटिंग का नतीजा अच्छा नहीं होगा इसलिए उननेश जुलाई 2016 की मिटिंग जमात इसलामी हिंद की आफिस लखनों में रखी गई और जमात इसलामी यूपी ने बहुत बहतर से महजबाने की 19 जुलाई की मिटिंग में पीस पार्टी सोचल डेमोकरिटिग पार्टी आफ इंडिया इंडियान इन्यूनियन मुस्लिम लीग वेलपर पार्टी आफ इंडिया अवामी विकास पार्टी इंडियन नेशनल लीग आल इंडिया मुस्लिम मुस्लिस राष्टिय उल्मा कॉंसिल परचम पार्टी आफ इंडिया ये नौ पार्टी 19 जुलाई की मिटिंग में सामिद रहे 19 जुलाई की मिटिंग में पांच नेशनल प्रसिडन्ट तीन यूपी प्रसिडन्ट और एक जनरल सेगरेटरी हाजित रहे 19 जुलाई की मिटिंग में सब की सहमती से इत्यात फ्रंट की बुनियाद डाली गई और फ्रंट उस लेटर पर आधारित था जो मुस्लिम लीडर्सिप के हाथ में पहले से दिया गया था 19 जुलाई की मिटिंग में तैब हुआ कि इत्यात फ्रंट मुस्लिम की पहचान काईम रखते हुए OBC, SC, ST और सभी पिछड़ी जाती की सियासी पार्टी के साथ गटमंदन करने की कोशिश करेगा 11 जुलाई की मिटिंग में UP SMALE ELECTION मेनिफेस्टो भी मुहमत साधिक सहब की तरफ से पेश किया गया 19 जुलाई 2016 की मिटिंग में RUC की तरफ से UP के सेग्रेटरी डाक्टर जफर और मुहमत नसीम पूरी मिटिंग में सामिल रहे और उनकी मौजूदगी में सब कुछते हुआ 9 जुलाई 2016 की मिटिंग लखलों में हुई और RUC की तरफ से UP प्रेसिडंट अनिल सिंग और मुहमत नसीम सामिल रहे और ये मिटिंग डाक्टर मतीम खान UP प्रेसिडंट इंडियन इंडियन मुस्लिम लीग की मेंजवानी में हुई मौलाना आमिर रसादी सहब खुद के बनाये हुए फरंड की मिटिंग करते रहे मगर इत्याद परंड की मिटिंग में खुद कभी सामिल नहीं हुए मौलाना आमिर रसादी सहब का ये तरीका किसी को भी अच्छा नहीं लगा था देश और कौम के लिए इत्याद की हमारी कोसिश जाली रहेगी या तो पुरानी लीडर्शिप ठक जाए और इत्याद कर ले या इस इत्याद की कोशिश से नई लीडर्शिप पैड़ा हो जाए मैं आईना हूँ मेरी अपनी जवाबदारी है जिसे कबूल नहों वो सामने से हट जाए अल्ला हाफिज झार्शि झाली किप येज़ाब टॉा हाई best झाली कि प्लाव तर्फ बावशरी है